नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की बैठक में सीएम जयराम ठाकुर ने जो है कई जो है फैसले लिए हैं। तो कौन से फैसले जो है सीएम जयराम ठाकुर द्वारा लिए गए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप, हिमाचल अब शादी समारोह में शामिल हो सकेंगे इतने लोग, पचास फीसदी क्षमता के साथ चलेंगी बसें। तो कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए हिमाचल सरकार ने मंगलवार को कई नई बंदिशें लगाने का फैसला लिया है। शादी समारोह में अब सिर्फ पचास लोग ही शामिल हो सकेंगे। पहले हाल या बंद जगहों में समारोह करवाने पर पचास लोगों की सीमा निर्धारित की गई थी और खुले स्थान पर अधिकतम 200 लोग ही शामिल हो सकते थे। अब दोनों स्थिति में 50 लोग ही शामिल हो सकेंगे। सामाजिक, सांस्कृतिक व अन्य समारोह पर भी यह शर्त लागू रहेगी। मंगलवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने पत्रकार पत्रकारों से बातचीत में इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि 23 अप्रैल के बाद मंदिरों में सिर्फ पूजा अर्चना होगी, वहीं सरकारी कार्यालयों में फाइव डे वीक होगा। शनिवार को सभी कार्यकारी सभी कार्यालय जो है सरकारी बंद रहेंगे। कार्यालयों में पचास फीसदी क्षमता के साथ स्टाफ आएगा। उधर बसों को भी पचास फीसदी क्षमता के साथ ही चलाया जाएगा। नई व्यवस्था फिलहाल एक मई तक लागू रहेगी। शिक्षण संस्थान भी एक मई तक बंद किए गए हैं। एक मई के बाद कोरोना की स्थिति पर जो है समीक्षा के बाद आगामी फैसला लिया जाएगा। बता दें, उपमंडल स्तर पर सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक एवं शादियों के आयोजन के लिए अब ऑनलाइन मंजूरी मिलेगी। इसके लिए आयोजक को covid dot H P dot G O V dot in पर जो है आवेदन करना होगा। शादी समारोह के लिए अनुमति एक हफ्ते पूर्व लेना आवश्यक है। इसके लिए संबंधित आयोजकों को लिखित रूप में देना होगा कि कोविड महामारी के सुरक्षा नियमों की पूर्ण रूप में अनुपालना की जाएगी। दोस्तों, ये थी अभी की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। पचास फीसदी के साथ जो है हिमाचल प्रदेश में अब फिर से बसें चलेंगी और एक मई तक सभी शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। साथ में ही शादी समारोह कार्यक्रमों में जो है पचास लोग ही शामिल हो सकेंगे। और तो ये थी अभी की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।